हेलो बच्छो लेट सीदा कि इसन कहा है कि तो यहां पे वेट फेहिं दा बलांक सीफ के बाद स्क्वेर रूट ऑथ दिपरेंस दो बुस्टे जा रहा है कि स्क्वेरोट अप्टेशिल डिफेरंस पिस तरी के से रिटीड होता है मेरा वेवलेंट तो देखे लेमडा क्या होता some potential difference तो वो कितनी होती है बटा काइट इनर्जी है हमारी charge of potential difference के टर्म में होती है बटा Q dot V ठीक है B के बटा potential difference है Q के चार्ज है तो दोनों को equate भी कर सकता हूं बटा मैं यहां से कि half mv square is equal to Q dot V ठीक है यहां से बटा V की value आजेगी 2Q dot V divided by m under root ठीक है तो lambda value कितनी है जाए बटा lambda value हो जाएगी h by m into में under root of 2Q dot V divided by m यहां पर आजागा बटा मेरा lambda is equal to h by under root of 2m q dot V तो यह होती है बटा मेरी debug development h के बटा मेरा यहां पर plank constant m charge है में मास उपार्टिकल है क्यों क्या बटा मेरा charge है भी क्या potential difference है तो मसे बुचा है कि potential difference के किस तरी के selected है मेरा wavelength लेंदा क्या होता बटा इन्निवर्शली पर पोर्पोर्शल 2 square root of क्या है मेरा potential difference के ना तो lambda is inversely proportional है बटा square root of potential difference तो inversely proportional लिखा बहुत अग्स नंबर A पर्फेक्यक्ड ग्रेक्ट था इए hope you understand the answer thank you so much